कि हाव केजी बॉनलेस्ट इगन लिए हमने चोटी पीसी बना लिए इसके अब इसमें हम मेरी नेशन के लिए मसाला डालेंगे शुकर चाइनिस नमा के इसमें हाफ टीस्पून रेगुलर नमा के एक टीस्पून औरिगंव एक टीस्पून वन टेबिल स्पून जो है हमारे प 1 तेबल पूण हमारे पास अधर गर सने और 4-5 फांच लिए यह भी आपक करेंगे कि पूण एवे पूण हमारे पस चली आपक शीया हमारे करेंगे कि पणिर्क डालें इसमेर पास पूण प्णिरा न क्याया हुआ है शीन पास चली सोस तेल गराम हो रहा है थाही टॉत нуж को आधि में प्यास डालेंगे प्राई कि लिए हुलाब साधर प्यास कि द्वाइब एक ज़न्यानी साइज की प्यास लीए जो मारिक स्लाइस करके डाली के इस शाज बाइब गॉलदन ही मिष्थित द्वाइब मेरेट वाला गोश है जो हमने इसको एक से टेड़ फिंटा मेरेट करें तब हम इसमें प्याज में शामिल करेंगे हम सिलो आज पर इसको दस से बंदर मिंड के लिए दंपे रखेंगे ताकि गोश गज्या हमारा अब इसमें और चीजे डालेंगे पर टीमाटर मिर्चे और शिम्ला मिर्च इसमें हम एक टीमाटर डालेंगे हमने इसकी बीज निकाल लिया और इक शिलाइस करा एग यह ऑप्छिनल है आप लोग डालना चाहिए तो डालें खोड़ा मिक्स कर रहे हैं अब इसके अंदर लार पाल के लिए पानी बॉयल करेंगे इसमें नमक डाला है और क्याकिते हैं थोड़ा सा तेल डाला ताकि जाए चावल अच्छे खिले खिले रहें इसमें गोश्मा शामिल करेंगे इसमें अपना चिकन शामिल करेंगे हलके हाथ से मिक्स करेंगे कि यूद इसका खुबसूरत वाइटी लगता है वाइट और गिने 5-7 मिन के रिए हम इसे हलका दम दे देंगे थाकि हमारे चाहून में मसाला मिक्स हो जाए है शललह से हमारे राइस तयार हो गए हैं अम हम इसे डिश आउट करेंगे माशललह से बह बहुत ही खुर्सूरत लगा है अब खाके हम आपको बताएंगे कि कैसी को आप इंशाद आपको पसंद जरूरा है कि आरें गई को फेट लेंगे जिसकी मदब से अच्छी करना है मैं दो अधर मिर्चे ले लिए और थोड़ा सा धनिया ले ले लिए बस जादने मुझे कलर अब पसंद नहीं इसलिए लाइट कलर के लिए इस्तिमाल करते हैं में स्मेस कर दूंगे अब हम थोड़ा सा नमक यूज कर रहें इसके अंदर पेस के हिसाब से थोड़ा सा पानी डालेंगे आप यू राइटर बनाके देखेएगा आपको बहुत पसंद आएगा इसका कलर भी इसका टेस्ट भी इंशान लगाना